डीडवाना भारतीय जनता पार्टी शहर मंडल व कोलिया मंडल के द्वारा संयुक्त buth sammelan का आयोजन रखा गया, जिसमें डीडवाना शहर मंडल संयोजक राजेंद्र प्रसाद पटवारी ने बताया कि इस मौके पर मेरा बूथ सबसे मजबूत के बारे में वक्ताओं ने अपने अपने विचार रखे। डीडवाना शहर मंडल के अल्पकालीन विस्तारक कृष्ण कुमार ने कहा कि प्रत्येक कार्यकर्ता प्रत्येक बूथ पर जाकर मोदी सरकार की लोक कल्याणकारी योजना की जानकारी आमजन को दे। कोलिया मंडल के विस्तारक अतुल चौधरी ने कहा कि कार्यकर्ता नरेंद्र मोदी सरकार की उपलब्धियों व कल्याणकारी योजनाओं से आमजन को जोड़कर योजना का लाभ जनमानस तक पहुंचाएं। नावा विस्तारक मनीष ने सरल ऐप व नमो ऐप के बारे में संपूर्ण जानकारी दी। शहर मंडल संयोजक राजेंद्र प्रसाद पटवारी ने जनसंपर्क अभियान से जुड़ने के लिए मिस कॉल करवाए। मुख्य वक्ता पूर्व नगरपालिका अध्यक्ष सुरेश वर्मा ने भाजपा की अनेक योजना की जानकारी दी। वर्मा ने बताया कि भारत आज दुनिया में तेजी से बढ़ती और विश्व की पांचवी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था है। जिला महामंत्री रामाकिशन खीचड़ ने कहा कि राज्य सरकार के जंगल राज कुशासन से जनता बेहाल है, बेरोजगारों से खिलवाड़ किया जा रहा है, किसानों को कर्ज माफी के नाम से धोखा दिया गया है, राजस्थान में सबसे महंगी बिजली है, राज्य सरकार भ्रष्टाचार में लिप्त है। पूर्व मंडल अध्यक्ष गोपी किशन प्रजापत ने कहा कि कार्यकर्ता प्रत्येक बूथ पर जाकर पार्टी के मेरा बूथ सबसे मजबूत के मंत्र को साकार करते हुए अपना कार्य करें। मंच संचालन शहर मंडल महामंत्री नरेश उपाध्याय ने किया। वहीं कोलिया मंडल अध्यक्ष डालूराम मेघवाल ने सभी का आभार व्यक्त किया। इसी क्रम में शहर मंडल संयोजक राजेंद्र प्रसाद पटवारी ने बताया कि पिछले सात दिनों से अल्पकालीन विस्तारक कृष्ण कुमार व अतुल चौधरी मंडल के प्रत्येक बूथ समिति सदस्यों से रूबरू मिलकर जनसंपर्क कर रहे हैं। इस मौके पर विधानसभा संयोजक मोहन सिंह प्यावा, अल्पसंख्यक मोर्चा जिलाध्यक्ष शबीर खा कुंडली, शहर मंडल संयोजक राजेंद्र प्रसाद पटवारी, उपाध्यक्ष नरपत सिंह राठौर, मोहम्मद जहांगीर भाटी, मंत्री कैलाश आसेरी, प्रवक्ता मनोज सोनी, कार्यालय प्रभारी दामोदर पारीक, पार्षद राकेश जांगिड़, डीडवाना शहर युवा मोर्चा अध्यक्ष पवन शर्मा, कोलिया मंडल युवा मोर्चा अध्यक्ष सुरेंद्र सिंह चांद बासनी, अनुसूचित जाति मोर्चा जिला उपाध्यक्ष पुखराज सांभरिया, जयप्रकाश पसारी, विजय टाक, प्रवीण तेजस्वी, हनुमान पोदार, मोहन खंडेलवाल, अमरचंद पवार, जितेंद्र मेघवाल, कमला मित्तल, सुरेंद्र सिंह थेबली, योगीराज पाठक, कोलिया मंडल के अनुसूचित जाति मोर्चा के अध्यक्ष धन्नाराम मेघवाल, मंडल महामंत्री चेनाराम सैनी, बाबूलाल प्रजापत, उपाध्यक्ष मगाराम सैनी, बाबूलाल राखेचा, मंत्री विजय राखेचा, रामदेव मेघवाल, रामनिवास चाहर, हरि सिंह, कैलाश आचार्य, लाला राम नायक सहित अनेक कार्यकर्ता उपस्थित रहे।